नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग, सभी लोगों का स्वागत है अनअकैडमी के ऊपर। आज पुनः हम लोग 10 नए current affairs की बात करेंगे दोस्तों, जो कि 5 जून के लिए नए current affairs होंगे। आज लोग हम आज हम लोग पर्यावरण दिवस के विषय में भी कुछ बातें करने वाले हैं। हालांकि हमारे यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो वैसे भी काफ़ी ज़्यादा बातें होती हैं करंट अफेयर के विषय में। अगर हम पर्यावरण दिवस के विषय में बात करें, करंट अफेयर के अंदर पर्यावरण दिवस के विषय में अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बातचीतें होती हैं। लेकिन आज हम लोग एक नया नज़रिया उसका जो है दोस्तों देखने वाले हैं। सभी लोगों का स्वागत है जिन लोगों ने अभी अभी ज्वाइन किया हुआ है मेरे इस क्लास को। गुड इवनिंग दोस्तों, सौरभ जी आपका स्वागत है। गुड इवनिंग जी, प्रियंका राजौरिया जी, सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों मेरी इस क्लास के अंदर। <clears throat> सबसे पहले हम लोग देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं जिनसे आपको रूबरू मुझे करवाना होता है दोस्तों, है ना। उसके बाद में फिर हमारी करंट अफेयर क्विज को हम लोग स्टार्ट करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर क्विज का। जो इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए वो ये है दोस्तों कि Unacademy MPPSC चैंपियनशिप आप सभी लोगों को मालूम है, उसके दो पेपर ऑलरेडी हो चुके हैं। तीसरा जो पेपर है वो होने वाला है, और वो कब होने वाला है? वो होने वाला है चौदह जून को, ठीक है। तो जितने भी लोग ऐसे हैं जो कि उसको फॉलो कर रहे हैं, पहला पेपर भी दिया है, दूसरा पेपर भी दिया है, तो तीसरा पेपर भी अपने लोग अपन को देना है, ताकि हमारी एक प्रॉपर स्ट्रेटजिकल तैयारी जो है वो होती रहे, ठीक है। और जो लोग नए हैं, जो मुझे आज पहली बार सुन रहे हैं या अनअकैडमी चैंपियनशिप के विषय में पहली बार सुन रहे हैं दोस्तों, तो वो भी इसको इनरोल ज़रूर करें ताकि आप लोगों को ये पता चल पाए कि आप लोगों की तैयारी किस स्तर पर चल रही है। जिन लोगों को इसको इनरोल करना है तो इनरोलमेंट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दी गई है, आप वहां जाकर के और इस वीडियो इस अनअकैडमी चैंपियनशिप के तीसरे पेपर के लिए इनरोलमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद अनअकैडमी ने एक MPPSC 2020 के लिए एक 120 दिन का टारगेटेड बैच स्टार्ट किया हुआ है दोस्तों। इस बीस एक सौ बीस दिन के 120 दिन का टारगेटेड बैच स्टार्ट किया हुआ है। इस 120 दिन के टारगेटेड बैच की शुरुआत 20 मई को हो चुकी है, ओके। और इसके अंदर मैं Lokendra Singh आप लोगों के लिए इंडियन ज्योग्राफी दोस्तों पढ़ाने वाला हूं, जिसमें मेरा कोर्स सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। हालांकि बाकी बहुत सारे महत्वपूर्ण एजुकेटर्स इस पूरे बैच के अंदर जुड़े हुए हैं, तो जितने भी लोगों को 2020 के लिए प्रीलिम्स की तैयारी करनी है दोस्तों, एक बहुत अच्छा बैच चल रहा है, उसमें आप लोग एंट्री कर सकते हैं। इसके अलावा एक बैच दोस्तों, सेकंड बैच जो चालू हुआ है MPPSC 2020 के लिए, वो तीन जून को स्टार्ट हुआ है, मतलब कल ही स्टार्ट, कल परसों में ही स्टार्ट हुआ है, ओके। और उस बैच में भी काफी अच्छे अच्छे एजुकेटर्स हैं, आप लोग देख रहे हैं, आप लोग इनसे पढ़ भी रहे होंगे। इसके अंदर मैं Lokendra Singh आप लोगों के लिए दो सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूँ, इंडियन पॉलिटी और इंडियन ज्योग्राफी। तो ये दोनों ही सब्जेक्ट मेरे रहेंगे इसके अंदर दोस्तों, ओके। तो तीन जून से ये बैच स्टार्ट हो गया है, तो जो लोग MPPSC प्रीलिम्स 2020 की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उन लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट ये जो है बैच है, इसके अंदर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे दो कोर्सेज दोस्तों अभी चल रहे हैं। गुड इवनिंग दोस्तों, राधे राधे, नमस्कार। मेरे दो बैचेस एट प्रेजेंट अभी चल रहे हैं रनिंग के अंदर। एक मध्य प्रदेश वाला चल रहा है जो कि मॉर्निंग में एट थर्टी पर होता है। इसके अंदर मैं प्री प्लस मेंस पढ़ा रहा हूँ दोस्तों, और काफी विस्तार से यहाँ पर हमारी चर्चाएं चल रही हैं। और एक बार मध्य प्रदेश पढ़ना पड़ेगा, अगर आप लोग वो बैच ज्वाइन करते हैं तो बार बार आपको मध्य प्रदेश पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी, ठीक है। तो जिन लोगों ने भी मध्य प्रदेश पढ़ना है और अभी तक अच्छे से नहीं पढ़ा है, बार बार पढ़ने की आवश्यकता पड़ती है कि प्रीलिम्स का कहीं पर पढ़ लिया, फिर मेंस का कुछ समझ में नहीं आ रहा है कैसे करना है कैसे नहीं करना है, तो वो लोग इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं मेरे। और इसके अंदर हम विस्तार पूर्वक चर्चा कर रहे हैं, तो कुछ भी छूट ही नहीं रहा है। ओके दोस्तों, और जिन लोगों ने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो वो सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसके जैसे जैसे इसकी क्लासेस आगे निकलते जाएंगे वैसे वैसे आप इस कोर्स से दूर होते जाएंगे। एक मेरा पॉलिटी का कोर्स चल रहा है दोस्तों, ओके, जो कि इस क्लास के बाद, मेरी करंट अफेयर की क्लास के बाद सेवन पी एम को वो वाला कोर्स होता है। ओके, तो उस कोर्स के अंदर हम लोग जनहित याचिका और न्यायिक सक्रियता की बातें कर रहे हैं। तो जितने भी लोग ऐसे हैं जिनको जनहित याचिका और न्यायिक सक्रियता पढ़ना है वो उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए आज का पहला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। आज का पहला प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री और केंद्रीय आवास और शहरी विकास मंत्री ने संयुक्त रूप से देश भर में के नाम से एक इंटर्नशिप कार्यक्रम शुरू किया है। आंसर दीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, जितने भी लोग क्लास के अंदर हैं सभी लोग लाइक और शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ में इसे। ओके, आंसर दीजिएगा। बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर दिया हुआ है, एस जे मोजो जी, राहुल राठौर जी, इसके बाद दीक्षा साहू जी, राहुल जी, स्वाति, सपना, साक्षी, सौरभ जी, इतने लोगों ने मुझे आंसर दिया। जोगा जी, कुलदीप, भारती, साकेत, साकेत, नीलिमा, मोनिका, समीक्षा श्रीवास्तव, शारदा जी, रंजना, नेहा, अदलक, कुलदीप, गजेंद्र जी, इतने लोगों ने मुझे आंसर दिया हुआ है दोस्तों। अभी और भी मुझे आंसर की और भी आशाएं हैं कि और लोग भी इसका आंसर दे सकते हैं। कुलदीप, गजेंद्र जी, ठीक है दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है। ट्यूलिप, ट्यूलिप नाम का ये एक इंटर्नशिप कार्यक्रम चालू किया गया है दो लोगों, दो संस्थाओं के द्वारा। कौन कौन है? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री, है ना, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय और उसके मंत्री, और साथ ही साथ केंद्रीय आवास और शहरी विकास मंत्री, दोनों ने मिलकर के दोस्तों ये ट्यूलिप नाम का ऐप लॉन्च किया है। देखते हैं इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। आगे देखते हैं दोस्तों, पहले तो उन दोनों मंत्रियों के नाम जान लेते हैं कि भैया केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री भारत के अंदर अभी हैं कौन, ये भी हमें पता होना चाहिए। तो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री अभी वर्तमान में भारत के अंदर हैं श्री रमेश पोखरियाल निशंक। ये केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं दोस्तों भारत के अंदर अभी।
दूसरा, केंद्रीय आवास और शहरी विकास मंत्री स्वतंत्र प्रभार कौन है? श्री हरदीप सिंह पुरी जी हैं। तो श्री हरदीप सिंह पुरी जी जो हैं वो केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्री हैं। तो इन दोनों मंत्रियों के नाम याद हो गए पहले तो हमें यहाँ से। दूसरा, ये जो ट्यूलिप नाम का ऐप, ये ट्यूलिप नाम का जो इंटर्नशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है, उसके पीछे का उद्देश्य क्या है? उसके पीछे का उद्देश्य है दोस्तों कि अभी कोविड नाइन्टीन की कंडीशन में सभी आप, आप सभी लोगों को मालूम है कि जो स्नातक कर चुके छात्र हैं या जो ग्रेजुएट छात्र हैं दोस्तों, उन वो लोगों को इंटर्नशिप नहीं मिल पा रही है, उन लोगों को कुछ ना कुछ स्किल डेवलपमेंट की चीजें नहीं मिल पा रही हैं। ओके, तो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी ने और केंद्रीय आवास और शहरी विकास मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी जी ने ये ट्यूलिप इंटर्नशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया है। इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत जो लोग ग्रेजुएट हो चुके हैं दोस्तों, उन लोगों को स्मार्ट सिटी वाले शहरों के अंदर और साथ ही साथ जो नगर निगम, नगर निकाय हैं दोस्तों, वहां पर उनको इंटर्नशिप करवाई जाएगी, उनको वहां पर प्रशिक्षण दिलवाया जाएगा ताकि वो स्मार्ट सिटी से जुड़े हुए प्रोग्राम्स के साथ में जुड़ सकें, वहां पर उनको रोजगार मिल सके। ओके, इसलिए ये इंटर्नशिप प्रोग्राम मानव संसाधन विकास मंत्रालय और केंद्रीय शहरी एवं आका केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय के माध्यम से प्रारंभ किया गया है। चलिए दोस्तों, इसके बाद अगला हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक मिनट दोस्तों, एक मिनट मुझे टाइम दे दीजिएगा थोड़ा सा दोस्तों। ओके, चलिए अब इसके बाद दूसरा प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, सेकंड प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, और वो है Delhi Amritsar Katra expressway. Delhi Amritsar Katra expressway निम्नलिखित में से किस परियोजना के तहत विकसित किया जा रहा है? ओके, निम्नलिखित में से किस परियोजना के तहत विकसित किया जा रहा है दोस्तों? अभी हाल ही में ये खबरों में था, दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे। आंसर दीजिएगा फटाफट, फटाफट आंसर दीजिए दोस्तों इसका, और जितने भी लोग, हाँ जी आंसर दीजिएगा। ए आंसर आया हुआ है, एस जे मोजो जी का ए आंसर आया हुआ है, भारती अहिरवार जी का भी ए आंसर आया हुआ है। ओके, और देखते हैं और आंसर आता है राहुल राठौर जी, स्वाति, भारती, दीक्षा, नेहा, सपना, फातिमा, नीलिमा, सौरभ जी, गजेंद्र जी, इतने लोगों का मेरे पास में दोस्तों अभी तक आंसर आया हुआ। बहुत ही अच्छा प्रश्न है करंट अफेयर का दोस्तों, ये आने की संभावना बहुत ज्यादा है कि दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से किस परियोजना के तहत विकसित किया जा रहा है दोस्तों? भारतमाला परियोजना के तहत ये विकसित किया जा रहा है, दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे। भारतमाला परियोजना की शुरुआत जो हुई थी दोस्तों वो कब हुई थी? 31 जुलाई 2015 को भारतमाला परियोजना की शुरुआत की गई थी। इस परियोजना के तहत हो क्या रहा है दोस्तों? इस परियोजना के तहत भारत के अंदर जो भी राष्ट्रीय राजमार्ग बने हुए थे, जो कि अधूरे राष्ट्रीय राजमार्ग थे, उन राष्ट्रीय राजमार्गों को पूर्ण किया जा रहा है। साथ ही साथ भारत के बड़े शहरों को जोड़ा जा रहा है, भारत के जो बड़े एयरपोर्ट्स हैं उनको एक दूसरे से जोड़ा जा रहा है। इसके अलावा भारत के जो बड़े बंदरगाह हैं उन सभी बंदरगाहों को भारतमाला परियोजना के तहत जोड़ा जा रहा है। इसके अलावा भारत के जो पर्यटन स्थल हैं उनको जोड़ा जा रहा है। जो चार धाम है दोस्तों, बद्रीनाथ, चार धाम की पहुंच को बढ़ाया जा रहा है। ओके, चार धाम तक पहुंच जो है उसको बढ़ाया जा रहा है राष्ट्रीय राजमार्ग और सड़क के माध्यम से। बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, यहां तक जो मार्ग है दोस्तों इसको बढ़ाया जा रहा है भारतमाला परियोजना के तहत। 31 जुलाई 2015 को ये जो है परियोजना स्टार्ट की गई थी भारत सरकार के द्वारा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार संभाला है? आंसर दीजिएगा दोस्तों। निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड, इट मींस के नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है दोस्तों? ओके, भारतीय अहिरवार जी, ये जो क्लास स्टार्ट होती है छह बजे स्टार्ट होती है और लगभग 40 मिनट की क्लास रहती है। ओके, तो छह बजे से छह चालीस तक ये क्लास रहती है। चलिए, बहुत सारे लोगों ने ये आंसर मुझे दिया हुआ है। एस जे मोजो जी का, रंजना जी का आंसर, दीक्षा साहू, गजेंद्र जी, राहुल, स्वाति जी एंड uh, मुझे राहुल राठौर जी, सपना रावत, भारती सिंह, कुलदीप, प्रियंका राजौरिया जी, नीलिमा, समीक्षा, कुलदीप जी, आकांक्षा जी, मोनिका भारती, कुलदीप यादव, नेहा अदलक एंड then भारती अहिरवार। ठीक है, आ, इतने लोगों ने मुझे अभी तक आंसर दिया है। सुधा राजपूत जी का भी आंसर आ गया है, फातिमा जी का भी आंसर आ गया है। दोस्तों बी वीरेंद्र नाथ दत्त जो हैं इन्होंने पदभार संभाला है। आप लोगों के सामने एक्सप्लेनेशन पूरा है। इनका चित्र देख लेते हैं दोस्तों। हमारा जो नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड है, भारत का नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड है, जो कि रासायनिक उर्वरक इट मीन्स के केमिकल फर्टिलाइजर का प्रोडक्शन करता है, जैविक इट मीन्स के ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का भी प्रोडक्शन करता है। उसके प्रबंध निदेशक, उसके सीएमडी के रूप में कार्यभार संभाला है वीरेंद्रनाथ दत्त जी ने। तो इनका चित्र हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, वीरेंद्रनाथ दत्त जी का। ये हैं दोस्तों वीरेंद्रनाथ दत्त जी, जिन्होंने कि अभी कार्यभार संभाला हुआ है। अभी हम नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के विषय में भी पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ी सी इनके विषय में जानकारी देख लेते हैं। श्री वीरेंद्रनाथ दत्त निदेशक नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड है ना, इन्होंने मतलब इस कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के अतिरिक्त प्रभार को इन्होंने संभाल लिया है। श्री दत्त अक्टूबर 2018 से कंपनी के निदेशक के रूप में जुड़े हुए हैं, ठीक है। इन्होंने अतिरिक्त जो है प्रबंध निदेशक का कार्यभार जो है संभाल लिया है। चलिए अब इस हम देख लेते हैं दोस्तों नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के विषय में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, क्योंकि भैया नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के प्रबंध निदेशक के अतिरिक्त कार्यभार को संभाला है नरेंद्र नाथ जी ने, तो उस नेशनल फर्टिलाइजर क्या है इसको तो हमें जानना पड़ेगा। तो आप लोगों की स्क्रीन के सामने लिखा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कंपनी है दोस्तों, सार्वजनिक आ, मतलब पीएसयू है ये हमारे देश का। नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड रासायनिक उर्वरक और जैविक उर्वरक तथा औद्योगिक रसायनों का उत्पादन करने वाला भारत आ, भारत सरकार के स्वामित्व वाला एक जो है कंपनी है। 2018 तक ये भारत में उर्वरक का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक था, मतलब फर्टिलाइजर के प्रोडक्शन में सेकेंड लार्जेस्ट था 2018 तक। इसकी स्थापना कब की गई थी, इसका एस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था वो 1 सितंबर 1979 से हुआ था दोस्तों। तो जितने आप लोगों को मालूम होगा हमारे यहाँ पर पीएसयू से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। तो इसकी स्थापना 1 सितंबर 1979 को की गई थी। भौगोलिक दायरा भारत की, मतलब भारत के लिए प्रोडक्शन करता है। मुख्यालय जो है इसका दोस्तों वो नोएडा के अंदर है, नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड का, ठीक है। तो उसके प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है वीरेंद्र नाथ दत्त जी ने। अगला प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है, भारत सरकार ने और भूटान की सरकार ने, ओके, भारत सरकार ने और भूटान की सरकार ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। उस समझौते से रिलेटेड यहाँ पर पॉइंट्स हैं दोस्तों, उन पॉइंट्स में से कौन सा पॉइंट सही है या सभी पॉइंट्स जो हैं वो सही है, ये आपको उत्तर देना है। तो लिखा हुआ है, पहला पॉइंट ए है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पृथ्वी विज्ञान में वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के क्षेत्र में सहयोग पर भारत सरकार और भूटान के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। दूसरा है, यह समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर की तारीख से लागू होगा और 15 वर्ष की अवधि तक लागू रहेगा दोस्तों। इसके अलावा समझौता निम्नलिखित क्षेत्रों को कवर करेगा: वायु, अपशिष्ट, रासायनिक प्रबंधन, जलवायु परिवर्तन और ऐसे अन्य क्षेत्र जिन पर संयुक्त रूप से निर्णय लिया गया है। इसमें से कौन सा दोस्तों आप लोगों को जो है आंसर सही लग रहा है? आ, इसमें आ, शारदा जी, अच्छा डी आंसर बहुत सारे लोगों का आया हुआ है, डी आंसर बहुत सारे लोगों का आया हुआ है दोस्तों। ये समझौता अभी हुआ है भारत सरकार के बीच में और भूटान सरकार के बीच में, करंट की इंफॉर्मेशन है दोस्तों। इसमें केवल जो सी है वो सही है, इसमें केवल सी जो है वो सही है दोस्तों। पर्यावरण के क्षेत्र में, पर्यावरण के क्षेत्र में ये समझौता हुआ है, ना कि पृथ्वी विज्ञान में वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के लिए। ओके, देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है दोस्तों। ओके, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पर्यावरणीय क्षेत्र में, है ना, पृथ्वी विज्ञान के क्षेत्र में नहीं क्या, पर्यावरणीय क्षेत्र में, ओके, पर्यावरणीय क्षेत्र में सहयोग के लिए भूटान की शाही सरकार और भारत सरकार के बीच समझौता ज्ञापन पर क्या किए हैं, हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता ज्ञापन दोनों देशों के में लागू कानूनों और कानूनी प्रावधानों को ध्यान में रखते हुए इक्विटी, पारस्परिकता और पारस्परिक लाभों के आधार पर दोनों देशों को पर्यावरण संरक्षण और प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन में निकट और दीर्घकालिक सहयोग को स्थापित और संबंधित करने में सक्षम बनाएगा दोस्तों। ओके, समझौता ज्ञापन प्रत्येक देश में लागू होने वाले आवश्यक कानूनों और कानूनी प्रावधानों पर विचार करेगा। मतलब कि कुल मिलाकर के दोस्तों अगर मैं इसके विषय में एक सिंपल सी बात करूं तो पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में ये समझौता किया गया है भारत सरकार के बीच में और भूटान की शाही सरकार के बीच में। इसमें जो मैंने आप लोगों को बताया हुआ था दोस्तों, ये समझौता ज्ञापन जो है वो कब तक चलेगा, यहाँ जो दोस्तों ये वाली जो बात है ये पंद्रह वर्ष ना होकर के ये दस वर्ष है, इसलिए सेकंड पॉइंट क्या हो गया, गलत हो गया ना। पंद्रह वर्ष ना होकर के ये समझौता कब तक लागू रहेगा, दस वर्ष तक लागू रहेगा। इसमें दोनों देशों के बीच में किस पर सहयोग होगा, स्वच्छ वायु पर सहयोग होगा, अपशिष्ट के प्रबंधन पर किस तरीके से वेस्ट का मैनेजमेंट किया जा सकता है उस पर दोनों देशों के बीच में सहयोग होगा, रासायनिक प्रबंधन केमिकल मैनेजमेंट के ऊपर दोनों के बीच में सहयोग होगा, जलवायु परिवर्तन, ठीक है, क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है उसके ऊपर दोनों के बीच में सहयोग होने की बात इस समझौता ज्ञापन में दोस्तों कही गई है। सब भावना में बह गए, हाँ सही बात है, सबके सब भावनाओं में बह गए है ना। <laughs> चलिए, तो इसमें जो आंसर था दोस्तों वो सी वाला सही आंसर है और मैंने इसकी जो बेसिक इंफॉर्मेशन है वो आप लोगों को बता दी है। ओके, पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में किया गया, आज पर्या विश्व पर्यावरण दिवस भी है दोस्तों आज, तो पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में जो है इसको प्रारंभ किया गया है दोनों देशों के बीच में। बाकी और डीपली इंफॉर्मेशन आप लोगों को पीडीएफ से मिल जाएगी। पीडीएफ इसकी दो जगह पर उपलब्ध होती है दोस्तों, एक लिंक है मेरे Telegram ग्रुप का, जिसका लिंक है Telegram पर जाकर के सर्च कर लीजिएगा at the rate Lokendra sir, उस Telegram ग्रुप के लिंक में जाइएगा और वहां पर आपको इसकी पीडीएफ उपलब्ध हो जाया करेगी। साथ ही साथ एक और लिंक है at the rate M P P S C ten, उस ग्रुप के अंदर भी जाकर के आपको इसकी पीडीएफ डेली दोस्तों मिल जाया करेगी। आज पांचवा प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, पांचवा प्रश्न है जो कि करंट अफेयर्स से रिलेटेड है दोस्तों। यहाँ पर हम रोज दस नए करंट अफेयर्स की बात करते हैं, रोज दस नए करंट अफेयर्स की बात करते हैं दोस्तों। तो जितने भी लोग ऐसे हैं जो कि करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, वो लोग इस क्लास को जरूर ज्वाइन करिएगा। बहुत ही अच्छे करंट अफेयर बहुत ही मेहनत से यहाँ पर आप लोगों के लिए उपलब्ध कराए जाते हैं। चलिए मिल जाएगा, मिल जाएगा आकांक्षा पराशर जी, उसमें बिल्कुल मैंने अभी तक की सारी पीडीएफ उसके अंदर आपको मिल जाएगी, है ना, पूरे महीने भर की लास्ट वाली पूरी पीडीएफ आपको उसके अंदर मिल जाएगी। <coughs> चलिए, ई बुलेटिन अब पढ़ाई नहीं रुकेगी, किस राज्य सरकार की पहल है? गजेंद्र जी का आंसर, मोनिका, समीक्षा, भारती और भारती अहिरवार जी और स्वाति मिश्रा जी, कल्पना रावत, कल्पना पाठक, नेहा दलक, आकांक्षा पराशर जी, माया बघेल जी, सुधा राजपूत जी, इतने लोगों ने मुझे अभी तक सही आंसर दिया। बिल्कुल दोस्तों, मध्य प्रदेश में चालू किया गया है ई बुलेटिन, अब पढ़ाई नहीं रुकेगी। ठीक है, तो जितने भी स्कूल जाने वाले जितने भी स्कूल जाने वाले लोग हैं, है ना, उनके लिए बड़ी दुखद ये बात है। ठीक है, वो लोग, उन लोगों ने कभी विरोध नहीं किया, उन लोगों ने कभी विरोध नहीं किया कि हमारी स्कूल क्यों नहीं लग रही है, है ना, हमारी स्कूल को चालू क्यों नहीं किया जा रहा है, उन लोगों ने कभी विरोध नहीं किया। लेकिन मध्य प्रदेश सरकार उनके विषय में जरूर सोच रही है, है ना। ई बुलेटिन अब पढ़ाई नहीं रुकेगी, मध्य प्रदेश सरकार की है दोस्तों पहले। मध्य प्रदेश में स्कूल शिक्षा विभाग के ई बुलेटिन अब पढ़ाई नहीं रुकेगी का विमोचन 4 जून 2020 को मंत्रालय के प्रमुख सचिव स्कूल शिक्षा मंत्री श्रीमती रश्मि अरुण शमी ने इसको प्रारंभ कर दिया है। ओके दोस्तों, इस ई बुलेटिन के माध्यम से अब विभागीय कार्य दोस्तों, मतलब इस ये जो ई बुलेटिन स्टार्ट हुआ है, इस ई बुलेटिन को आप लोग कहाँ पर देख सकते हैं? इस संकट काल की स्थिति में ये बहुत ही अच्छी अच्छी पहलें जो है सरकारों के द्वारा की जा रही है दोस्तों। ई बुलेटिन को आप कहाँ देख सकते हैं? देखिए, ई बुलेटिन को मोबाइल या कंप्यूटर पर, ओके, नीचे लिखा हुआ है ई बुलेटिन को मोबाइल या कंप्यूटर के माध्यम से इंटरनेट गूगल सर्च पर ये वाला जो लिंक दिया हुआ है दोस्तों, इस लिंक पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं, इसको देख सकते हैं। ओके, तो मध्य प्रदेश सरकार स्कूल के विषय में काफी सोच रही है। <laughs> चलिए, तो ये चीज है, ठीक है। ई बुलेटिन मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चालू किया गया, स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा चालू किया गया है ताकि पढ़ाई को कंटिन्यू किया जाए मध्य प्रदेश के अंदर। ओके, चलिए छठवां प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, जो कि करंट अफेयर का नेक्स्ट प्रश्न है। छठवां करंट अफेयर का प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है कि निम्नलिखित में से किसने कर्मचारी वेतन ट्रैकर मोबाइल ऐप मेरा वेतन लॉन्च किया है? ओके, आंसर दीजिएगा दोस्तों इसका, किसने कर्मचारी वेतन ट्रैकर मोबाइल ऐप मेरा वेतन लॉन्च किया है?
ओके, बहुत सारे लोगों ने मुझे आंसर दिया है। एस जे मोजो का आंसर आया हुआ है। आ, अच्छा, एस जे मोजो का आंसर जो आता है वही दे देते हैं क्या सब लोग? क्यों, जो एस जे मोजो आंसर दे देते हैं वही सब लोग आंसर दे देते हैं क्या? जरूरी है क्या वही सही हो? देखो स्वाति जी, राठौर जी, नीलिमा, दीक्षा, कल्पना, सपना, है ना, गजेंद्र, शारदा मेहरा जी ने नहीं दिया है बस, बाकी सब लोगों ने वही आंसर दिया है। आकांक्षा पराशर जी को मालूम नहीं है? अच्छा देखो समीक्षा ने अलग दे दिया। <laughs> नहीं नहीं, हम तो मजाक कर रहे हैं ना, आप लोग उसको ठीक है, आप आप लोग उसको दिमाग पे या दिल पे मत ले लेना। <laughs> ठीक है, हम तो बस ऐसे मजाक कर रहे हैं। चलिए, हाँ ना, बिल्कुल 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 बिल्कुल, गिरीश चंद्र मुर्मू। सभी लोग टैलेंटेड हैं यार दोस्तों, मैं तो खाली बस ऐसे मजाक करता रहता हूँ क्लास के अंदर ताकि माहौल अच्छा बना रहे। ओके, गिरीश चंद्र मुर्मू जी, इन्होंने इसको लॉन्च किया है। कौन है गिरीश चंद्र मुर्मू जी, देखते हैं दोस्तों। उपराज्यपाल है ये कहाँ के? जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के गिरीश चंद्र मुर्मू जी, जिन्होंने 3 जून 2020 को राजभवन में जम्मू एंड कश्मीर कर्मचारी वेतन ट्रैकर मोबाइल ऐप मेरा वेतन लॉन्च किया। गिरीश मुर्मू जी के द्वारा इस मेरा वेतन को लॉन्च करने का उद्देश्य है दोस्तों कि जम्मू कश्मीर में इस लॉकडाउन के संदर्भ में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि हेडक्वार्टर से दूर रह करके काम कर रहे हैं, गांव में काम कर रहे हैं, जैसे शिक्षक वगैरह हैं वो काम कर रहे हैं, तो उन लोगों को अपने वेतन की इंफॉर्मेशन मिल जाती है। ओके, अच्छा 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 अच्छा, अरे नहीं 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 नहीं। <laughs> चलिए, दिल दिमाग दोनों <laughs> सबके पास सब कुछ है दोस्तों। गिरीश चंद्र मुर्मू जी जो हैं उन्होंने इसको लॉन्च किया। इसका उद्देश्य जो है दोस्तों कि जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं जम्मू कश्मीर के अंदर, उन सभी लोगों को अपने वेतन की इंफॉर्मेशन मिलती रहे कि वो किस स्थिति में है, है ना, वेतन कब आ रहा है कब नहीं आ रहा है, वो सारी चीजें मेरा वेतन ऐप के ऊपर मिल जाएगी। यहाँ पर इसके विषय में लिखा हुआ है, नए लॉन्च के किए जाने के एप्लीकेशन का उद्देश्य कर्मचारियों को वेतन संबंधी जानकारी प्रदान करना है। मेरा वेतन ऐप के लॉन्च के साथ विशेष रूप से दूरस्थ और ग्रामीण क्षेत्रों में तैनात कर्मचारी जिनकी डीडीओ तक पहुंच नहीं होती है, वे आसानी से अपने वेतन और अन्य विवरणों तक आसानी से क्या हो सकेंगे, पहुंच सकेंगे। अपने मोबाइल में ऐप ऐप डाउनलोड कर लिया और वेतन की क्या स्थिति है उसके विषय में आसानी से जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, हाल ही में समाचार पत्रों में देखे गए बासु चटर्जी कौन थे? ओके, हाल ही में समाचार पत्र में देखे गए बासु चटर्जी कौन थे? एस जे मोजो जी का आंसर आया, कुलदीप यादव जी का आंसर आया हुआ है। और देखते हैं, फटाफट फटाफट आंसर दीजिए दोस्तों, फटाफट फटाफट आंसर दीजिएगा, फटाफट फटाफट। सपना रावत, राहुल, साकेत, रंजना, भारती, समीक्षा, गजेंद्र, कुलदीप जी, प्रियंका राजूरिया जी, मोनिका पाटीदार जी, सपना गौर। अरे और बाकी लोग कहाँ चले गए? आकांक्षा कहाँ हो? अच्छा अच्छा, ऐसा है क्या, ठीक है। सौरभ जी, चलिए बहुत बढ़िया, फिल्म स्टार थे। <laughs> प्रतीक्षा जी, साक्षी जी, सुभाष जी, स्वाति जी, बहुत सारे लोगों ने दोस्तों आंसर दिया, बहुत बढ़िया। आ, दोस्तों जितने भी लोग इस क्लास को देख रहे हैं, तीन से चार सेकंड लगेंगे यार, जल्दी से जा, जा करके और लाइक कर दीजिए। मुझे लाइक बहुत कम दिख रहे हैं आज, जितने लोग उपस्थित हैं उतने तो लाइक he नहीं है अभी। जल्द से जल्द जाइए और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइए, ठीक है? क्योंकि जितने लोग उपस्थित हैं कम से कम वो तो लाइक करो। तुम लोग मेरी मेहनत का फायदा उठा रहे हो तो मेरी मेहनत को लाइक तो करो। चलो जल्दी से लाइक करके तो आ जाओ दोस्तों, जल्दी फटाफट फटाफट लाइक करके आ जाइएगा, फिर मैं इसका एक्सप्लेनेशन आप लोगों को देता हूं। चलो, फिल्म निर्माता हैं दोस्तों ये, हाल ही में समाचार पत्रों में देखे गए बासु चटर्जी। चलिए बहुत बढ़िया, धन्यवाद। <laughs> बासु चटर्जी जो हैं उन्होंने वो एक फिल्म निर्माता हैं दोस्तों, जिनका कि हाल ही में निधन हुआ है। देख लेते हैं, फिल्म निर्माता, पटकथा लेखक बासु चटर्जी सत्तर के दशक और सत्तर और अस्सी के दशक में हिंदी सिनेमा के मशाल वाहक का चार जून 2020 को मुंबई में क्या हो गया दोस्तों, बासु चटर्जी का निधन हो गया। वह तिरानवे वर्ष के थे। उनके द्वारा कई फिल्मों में जो है आ, काम किया गया है। उनके द्वारा यहाँ पर देखते हैं उन्होंने हिंदी और बंगाली सिनेमा में काम किया है। एक संवाद लेखक भी थे वो, कुछ फिल्मों का निर्माण में उनके द्वारा किया गया। उनका जन्म 10 जनवरी 1930 को ब्रिटिश भारत के अजमेर में हुआ था, है ना। उनके द्वारा कौन सी मूवी जो है वो काफी ज्यादा उसमें काम किया गया। उनके सर्वश्रेष्ठ कार्य छोटी सी बात, है ना, ये उनकी मूवी का नाम है, छोटी सी बात, रजनीगंधा, बातों बातों में, एक रुका हुआ फैसला, इस तरीके की। उसके अलावा चमेली का, चमेली की शादी, ठीक है, चमेली की शादी, उस पार, उस पार निकलना है ना सब लोगों को, MPPSC को पार करना है कि नहीं करना सब लोगों को, तो उस पार, चितचोर, पिया का घर, ठीक है, खट्टा मीठा, ओके। तो इस तरीके की मूवी जो है उनमें उन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है।
ठीक है, चलिए और भी बहुत सारी बातें हैं इनके विषय में दोस्तों, और जिनके जो जानकारी आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएगी। इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड वगैरह और राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार वगैरह भी मिल चुके हैं बासुर चटर्जी को। ये हैं दोस्तों बासुर चटर्जी, जिनको राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी मिल चुका है, लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार भी मिल चुका है आईफा का। ओके, और <clears throat> देखें तो काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण मूवियों में इन्होंने क्या किया है, काम किया है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, लेकिन एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है दोस्तों आप लोगों के लिए। आज नाइन टू टेन, आज रात को नाइन टू टेन एमपी का एमसीक्यू लेने वाला हूं मैं, ठीक है, जिसमें दोस्तों आ, काफी सारे बच्चे होते हैं, मतलब हंड्रेड को क्रॉस कर जाएं इतने बच्चे होते हैं उसमें, और इतने सारे बच्चों के अंदर रैंक लेकर के आना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो अगर इतने बच्चों के अंदर हम रैंक लेकर के आ रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारा MPPSC की तैयारी काफी अच्छी है। तो जिन लोगों की तैयारी काफी अच्छी है एमपी के अंदर, वो लोग आकर के उस एमसीक्यू में जरूर पार्टिसिपेट करें। उसके लिए मेरी प्रोफाइल Lokendra Singh के नाम से सर्च करके मेरी प्रोफाइल को जाकर के सर्च करिएगा, वहां पर आपको नौ बजे वो क्लास मिल जाएगी। ठीक है, अभी जाकर के भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। मुझे फॉलो करेंगे तो 15 मिनट्स पहले उसका आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है, तो उस क्लास के अंदर काफी सारे बच्चे होते हैं, वहां पर रैंक लगाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और जिन लोगों की तैयारी थोड़ी बहुत भी है एमपी के लिए, वो भी आकर के उसमें पार्टिसिपेट जरूर करें दोस्तों। पार्टिसिपेशन से पता चलेगा कि आपकी तैयारी का क्या स्तर है, है ना। जब उसके अंदर रैंक लगेगी तो पता चलेगा कि आपकी तैयारी का क्या स्तर है, है ना। अगर अच्छी तैयारी होगी तो अच्छी रैंक लग जाएगी। तो जितने भी लोग इस क्लास के अंदर हैं दोस्तों, उस 9 से 10 बजे के एमसीक्यू के अंदर सभी लोग शामिल रहिएगा। ठीक है, 9 से 10 बजे के एमसीक्यू के अंदर सभी लोग शामिल होना। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। हाँ, ऐप पर होगा, ऐप पर होगा, अनअकैडमी ऐप के ऊपर होगा। ठीक है, अनअकैडमी ऐप के ऊपर होगा वो एमसीक्यू। मुझे फॉलो कर लीजिएगा तो आपको नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, और 9 बजे लाइव क्लास में आ जाइएगा सभी लोग। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल ट्राई करना चाहिए। आंसर दीजिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अंतर्गत भारतीय चिकित्सा और होम्योपैथी के लिए औषध कोष आयोग की पुनर्स्थापना को मंजूरी दे दी है? दोस्तों चलिए, आयुष मंत्रालय, ओके, आयुष मंत्रालय, आयुष मंत्रालय इसका आंसर है दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया था, देख लेते हैं क्या है ये। आप लोगों की स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है दोस्तों कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आयुष मंत्रालय के अंतर्गत अधीनस्थ कार्यालय के रूप में, अधीनस्थ मतलब सबॉर्डिनेट ऑफिस के रूप में भारतीय औषध और होम्योपैथी के लिए औषध कोष आयोग की पुनर्स्थापना को अपनी मंजूरी दे दी है। ये जो औषध कोष आयोग बना हुआ है दोस्तों, ये कुछ संस्थाओं को मिला करके बनाया गया। तो वो दो संस्थाएं कौन सी हैं जिनको कि मिलाकर के इस औषध कोष आयोग का निर्माण किया गया। इसमें गाजियाबाद में 1975 से स्थापित दो केंद्रीय प्रयोगशाला pharmacopoeia laboratory for Indian medicine और होम्योपैथी फार्माकोपिया लेबोरेटरी का विलय कर दिया गया है। इसके अंदर औषध कोष आयोग के अंदर दोनों लेबोरेटरीज का क्या कर दिया गया, विलय कर दिया गया और एक ही आयोग दोनों के लिए बना दिया गया है। ठीक है, बाकी की इंफॉर्मेशन आप लोगों को पीडीएफ के अंदर दोस्तों मिल जाएगी। ये औषध कोष आयोग ध्यान रखिएगा, प्रीलिम्स में पूछे जाने की संभावना है। औषध कोष आयोग की स्थापना किस मंत्रालय के अंतर्गत की गई है? तो आयुष मंत्रालय के अंतर्गत औषध कोष आयोग की स्थापना की गई है, जिसमें दो लेबोरेटरीज को क्या कर दिया गया है, मिला करके इस आयोग की स्थापना की गई है। चलिए आंसर दीजिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है करंट अफेयर का नवा आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश फिल्म और टेलीविजन कला अकादमी के नए अध्यक्ष बने हैं दोस्तों? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्रश्न है। ब्रिटिश फिल्म और टेलीविजन कला अकादमी के अध्यक्ष बने और चारों नाम आपको दिख रहे हैं, भारतीय हैं। ओके, एस जे मोजो जी का आंसर आया हुआ है बी, मोनिका जी का आंसर आया हुआ है डी, ठीक है, राहुल राठौर जी का आंसर आया हुआ है डी, उदय कोटक जी को बना दिया क्या? ठीक है, बहुत सारे लोगों का डी आंसर आया हुआ है दोस्तों, डी ही आंसर सही है, कृष्णेंदु मजुमदार। ओके, कृष्णेंदु मजुमदार को ब्रिटिश फिल्म और टेलीविजन कला अकादमी का नया अध्यक्ष बनाया गया। इनका चित्र देख लेते हैं। ओके, चित्र देख लीजिए पहले आप, ये है, ठीक है, मजुमदार जी, जिनको कि वहां का नया अध्यक्ष बनाया गया है। ओके, अब बाफ्टा इसका शॉर्ट फॉर्म है दोस्तों, किसका?
किसका शॉर्ट फॉर्म है? ब्रिटिश फ़िल्म और टेलीविज़न कला अकादमी का, ठीक है। British Academy and Film and British Academy of Film and Television Arts का शॉर्ट फॉर्म है बाफ्टा, ठीक है। इसके अध्यक्ष नियुक्त किया गया है कृष्णेंदु मजुमदार जी को। अब इसके, इनके विषय में हम जान लेते हैं। पुरस्कार विजेता टेलीविज़न निर्माता कृष्णेंदु मजुमदार बाफ्टा के पिछले करीब तिहत्तर साल के इतिहास में अध्यक्ष के रूप में नामित होने वाले पहले भारतीय मतलब पहले ऐसे व्यक्ति हैं जो कि भारतीय मूल के हैं। पिछले पैंतीस सालों के इतिहास में Krishnendu Majumdar British Academy of Film and Television Arts के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बने हैं दोस्तों, ये भी ध्यान रखिएगा, सबसे कम उम्र के ये अध्यक्ष बने हैं। वह पिप्पा हैरिस की जगह लेंगे, ठीक है, पिप्पा हैरिस जो पहले अध्यक्ष थी उनकी जगह लेंगे। हैरिस अब डिप्टी चेयरमैन के रूप में क्या करेंगी, काम करेंगी। आगे की बात दोस्तों हम लोग देख लेते हैं, बाफ्टा के विषय में जान लीजिए आप। कृष्णेंदु मजुमदार उसके अध्यक्ष बने हैं अभी, ठीक है, British Academy of Film and Television Arts के अध्यक्ष बने हैं कौन? कृष्णेंदु मजुमदार। तो बाफ्टा के विषय में जान लेते हैं। British Academy of Film and Television Arts एक स्वतंत्र संस्था है जो यूनाइटेड किंगडम में चलती छवि चलती छवि मतलब फ़िल्म, टेलीविज़न, गेम के कला के रूप में समर्थन करता है और उसको विकसित करता है और उसको बढ़ावा देता है। मतलब बाफ्टा जो है वो फ़िल्म जो आपके टेलीविज़न के ऊपर जो चीज़ें आती हैं, जो आपके टीवी के ऊपर जो चीज़ें आती हैं ब्रिटेन में, ब्रिटेन के लिए, वो क्या करता है, उसको विकसित करता है, उसके डेवलपमेंट के लिए काम करता है। इसका फाउंडेशन कब हुआ था? 1947 में इसका फाउंडेशन हुआ था। <laughs> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आ, 1947 में इसका गठन हुआ था दोस्तों। इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है? पिनाडिली, लंदन में इसका मुख्यालय, लंदन के अंदर बाफ्टा का मुख्यालय। ये बाफ्टा ये है दोस्तों कृष्णेंदु मजुमदार जी। ओके, चलिए दोस्तों आज का दसवां प्रश्न, दसवां प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है, पर्यावरण दिवस से संबंधित है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन आज मैं आप लोगों को पर्यावरण दिवस से संबंधित देने वाला हूं। ओके, पर्यावरण दिवस से संबंधित बहुत सारे प्रश्नों की आज हम लोग बात करेंगे। पर्यावरण दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिएगा। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का विषय प्रकृति के लिए समय है। पहली बार इस दिवस को मनाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा सन 1988 में की गई थी। क्या पहले अश्वेत अध्यक्ष, हाँ ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है बाफ्टा के।
ओहो भैया, कितने लोगों ने, साकेत शर्मा जी ने आंसर दिया हुआ है, कुलदीप यादव जी ने आंसर दिया मुझे। भैया विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का विषय प्रकृति के लिए समय ही तो है, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का विषय प्रकृति के लिए समय ही तो है। देखो दोस्तों, ए इसका आंसर है। मतलब कितने लोगों को विश्व पर्यावरण दिवस के करंट की जानकारी के विषय में बहुत कम जानकारी है ना। विश्व पर्यावरण दिवस के विषय में लोगों के पास में बहुत कम जानकारी। यहाँ पर जो आप लोग आंसर दे रहे हैं उस आंसर से मुझे समझ में आ रहा है। तो देखते हैं हम लोग, आपको सारी चीजें क्लियर कर देंगे जो जो प्रीलिम्स में यहाँ से आ सकता है। ओके, चलिए देखते हैं। प्रतिवर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इस बार 46वां पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, सबको मालूम है, सबको मालूम है कि भैया 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो MPPSC पूछ भी लेगा तो सब लोग सही कर देंगे। भैया वो लोग तो सही कर ही देंगे जिनको कि सिलेक्ट होना है, है कि नहीं। लेकिन लोगों को ये नहीं पता रहता कि ये कौन सा दिवस है। 46वां विश्व पर्यावरण दिवस मनाया है दोस्तों 2020 को, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस को मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाना, ये तो सब आप लोगों को मालूम है, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। पहली बार इस दिवस को मनाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा सन 1972 में की गई थी। घोषणा की गई थी 1972 में, ठीक है, घोषणा 1972 में की गई थी, लेकिन मनाया कब किया गया था? 5 जून 1974 को मनाया गया था। दोनों अलग अलग प्रश्न बन सकते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस को मनाने की घोषणा पहली बार यूनाइटेड नेशन ने 1972 में की थी, ठीक है। और मनाया कब गया था पहली बार? 5 जून 1974 को पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम से हुई थी। यह भी एक प्रश्न आप लोगों से पूछा जा सकता है कि भैया विश्व पर्यावरण दिवस को मनाने की शुरुआत कहां से हुई थी, ठीक है, कहां से हुई थी? स्वीडन से हुई थी, ठीक है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम से विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी। यहां पहली बार 1972 में पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था, जिसमें 119 देशों ने भाग लिया था। स्वीडन के स्टॉकहोम में 1972 में पर्यावरण सम्मेलन आयोजित हुआ था और वहीं पर ये जो है बोल दिया गया था कि हाँ भैया अब हम विश्व पर्यावरण दिवस मनाएंगे, और फिर 5 जून 1974 को उसको मनाया गया था, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस का विषय है ना, ये देख लेते हैं। प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस को एक विषय के साथ में मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का विषय प्रकृति के लिए समय है, टाइम फॉर नेचर, ओके। ये विश्व पर्यावरण दिवस का क्या है, 2020 का विषय टाइम फॉर नेचर, मतलब कि प्रकृति के लिए समय, मतलब ये एक ऐसा समय आ गया है दोस्तों जब आपको प्रकृति के विषय में सोचना पड़ेगा। आप सभी को मालूम है कोविड नाइनटीन जैसे वायरस जो है वो पर्यावरण प्रदूषण के माध्यम से ही जन्म लेते हैं दोस्तों। ओके, अब वो किस तरीके का प्रदूषण हुआ था चीन के वुहान में वो एक बात अलग है, है ना, हम नहीं जान, उसके विषय में और भी रिसर्च चल रहे हैं कि वो वास्तविक रूप से कहाँ से जन्मा, है ना। लोग बोल रहे हैं कि वो मछली बाजार से आया या वहां से आया, वहां से आया, अभी उस पर रिसर्च बाकी है कि वो वास्तविक रूप से कहाँ से आया, ठीक है। तो इस तरीके के जो वायरस हैं वो पर्यावरण प्रदूषण के माध्यम से ही जन्म लेते हैं दोस्तों। तो टाइम फॉर नेचर मतलब कि ये समय ऐसा आ गया है कि मनुष्य को अब पर्यावरण के विषय में सोचना पड़ेगा। ओके, चलिए, और इसका उद्देश्य तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना, मतलब पर्यावरण के विषय में सभी लोगों को मालूम है दोस्तों, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। और आ, बाकी की चीजें आप लोगों को इस के अंदर मिल जाएगी। जो मेन मेन क्वेश्चंस बन सकते हैं पर्यावरण दिवस के संदर्भ में वो मैंने आप लोगों को बता दिए। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, ये आप लोगों के स्क्रीन के सामने एक बहुत ही सुंदर सा चित्र एनवायरनमेंट के विषय में, जो कि एकदम ग्रीन ग्रीन है, जो आपको पर्यावरण के विषय में सोचने के लिए मजबूर जरूर करेगा दोस्तों। आज का प्रश्न जो कि मैप से रिलेटेड है वो आप लोगों की स्क्रीन के सामने है, ठीक है। आप लोगों की स्क्रीन के सामने आज का मैप का प्रश्न है। ये मैप का प्रश्न दोस्तों रोज होता है। ये दूसरा सेगमेंट है हमारे इस, इस मुहिम का, जिसके अंदर हम लोग इस मुहिम का ये दूसरा सेगमेंट है जिसके अंदर हम लोग एक मैप क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। आपके स्क्रीन के सामने है कि मध्य प्रदेश का यह नगर कोल माइंस के लिए प्रसिद्ध है, मतलब अनूपपुर में पड़ता है दोस्तों, कोल माइंस के लिए फेमस है ये। ओके, कोल माइंस के लिए फेमस है, अनूपपुर में पड़, पड़ता है। ये कौन सा क्षेत्र है दोस्तों? अनूपपुर में, अनूपपुर में कोल माइंस के लिए फेमस है। आंसर दीजिए दोस्तों, कौन सा जगह है ये? अनूपपुर में। बालाघाट में कहाँ पहुंच गए कुलदीप यादव जी? ये देखो, ये अनूपपुर में लोकेशन बनी हुई है। आंसर दीजिएगा। ये प्रियंका राजौरिया जी ने आंसर दे दिया है, कोटमा। कोटमा ये जगह जो है अनूपपुर में पड़ती है, कोल माइंस के लिए फेमस है। एन एच फोर्टी थ्री यहां से गुजरता है, इसके आसपास घने जंगल है। कोटमा अनूपपुर जिले के अंदर ये पड़ता है, जहां कोल माइंस भी है। ओके, चलिए, तो ये दूसरा सेगमेंट हो गया। अब हम तीसरा सेगमेंट देखते हैं, कल का रिवीजन, कल के करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं दोस्तों अब हम लोग। ओके, चलिए फटाफट फटाफट हमारा रिवीजन हो जाता है तो कल के करंट अफेयर भी हमें पूरे के पूरे याद हो जाते हैं। ओके, चलिए फटाफट फटाफट कर लेते हैं हम लोग करंट अफेयर का रिवीजन। ये दोस्तों अनअकैडमी के फीचर्स हैं, मतलब लाइव डाउट क्लियरिंग क्लासेस होती है हर तीन क्लास के बाद में। ओके, इसके अलावा ईएमआई पेमेंट सुविधा आप लोगों के लिए उपलब्ध है, स्टडी जो है घर से, बहुत सारे फीचर्स हैं दोस्तों अनअकैडमी के ऊपर बताने के लिए मेरे पास में, मतलब मतलब मैं बताऊं क्या कि कितने सारे फीचर्स हैं, हर तरीके से आप लोगों को जो है सुविधाएं देने का प्रयास किया जा रहा है। और जिन लोगों को सब्सक्रिप्शन लेना है दोस्तों, वो मेरा कोड जरूर यूज करिएगा, लोक लाइव, L O K L I V E, इसके माध्यम से दस प्रतिशत आप लोग डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। आ, एक जो प्रश्न है दोस्तों आप लोग की स्क्रीन के ऊपर है आ, कल वाला कि उपाय ऐप, उपाय ऐप किस राज्य सरकार की एक पहल है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार की एक पहल है, है ना, जो भोपाल मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल के द्वारा उपाय ऐप लॉन्च किया गया था। उसके सारे एक्सप्लेनेशंस मैंने कल दे दिए थे, इसका मैंने पीडीएफ भी आप लोगों को उपलब्ध करा दिया था दोस्तों। ओके, इसके बाद में आगे की बात करें तो पी नामग्याल का हाल ही में निधन हो गया है, वो कहाँ से संबंधित है? तो वो लद्दाख से संबंधित है दोस्तों, कांग्रेस से सांसद रहे हैं वहां पर ये। ओके, पी नामग्याल जी का हाल ही में निधन हो गया, लद्दाख से संबंधित है ये। ओके, कल का हम लोग रिवीजन कर रहे हैं दोस्तों, इसलिए फास्ट हो रहा है ये। ओके, चलिए आगे की बात कर लेते हैं हम लोग कि फिल्म मीडिया इकाइयों के तर्क संगतकरण और स्वायत्त इकाइयों की समीक्षा पर विशेषज्ञ समिति ने सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट सौंपी है। समिति के अध्यक्ष अध्यक्षता किसने की? विमल जुल्का ने की है दोस्तों। तो भारत के अंदर ऐसे संस्थान जो कि टेलीविजन से जुड़े हुए हैं दोस्तों, ऐसी संस्थाएं जो कि टेलीविजन से जुड़े हुए हैं, उनके विकास के लिए एक ये समिति बनाई गई थी और उसके अध्यक्ष थे विमल जुल्का। उन्होंने काफी कुछ रिकमेंडेशंस दिए, काफी अच्छी अच्छी। चौथा प्रश्न कल का था दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे फिनलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो रवीश कुमार जी को फिनलैंड में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। ओके, ये है रवीश कुमार जी दोस्तों, जिनको कि फिनलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। यूएन मतलब कि संयुक्त राष्ट्र मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार जून को मनाया जाता है दोस्तों। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा मासूम बच्चों की अंतर्राष्ट्रीय पीड़ा का मतलब मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार जून को मनाया जाता है दोस्तों। ओके, मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार जून को मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस भारतीय लेखिका ने भारतीय लघु कथा पुरस्कार 2020 में एशिया के लिए क्षेत्रीय पुरस्कार जीता है दोस्तों? कृतिका पांडे जी ने द्वारा जीता गया है। बहुत ही कम एज की है दोस्तों इनको, और कई सारे पुरस्कार है ना, कई सारे पुरस्कार मतलब इनके हाथों में ना आए इतने सारे पुरस्कार इन्होंने जो है जीते हैं। कृतिका पांडे जी ने काफी छोटी एज की है, लेकिन फिर भी इनको ये वाला पुरस्कार जो है एशिया क्षेत्र के लिए मिला हुआ है, काफी बड़ी बात है।
मारुति सुजुकी को पीछे छोड़ करके किस कंपनी की क्रेटा ने भारत में सबसे ज्यादा बिकने वाली कार बन गई है? तो हुंडई की ये क्रेटा दोस्तों वो भारत में मई माह में सबसे ज्यादा बिकने वाली कार बन गई है और मारुति सुजुकी को उसने पीछे छोड़ दिया है। मारुति सुजुकी की इर्टिका जो है वो सेकंड नंबर पर है। मारुति सुजुकी की इर्टिका जो है वो सेकंड नंबर पर है दोस्तों। अगला प्रश्न है आप लोग की स्क्रीन के ऊपर कि अनुसंधानकर्ताओं की एक अंतरराष्ट्रीय टीम ने किस नाम के एक पृथ्वी जैसे ग्रह के होने की पुष्टि की है? प्रॉक्सिमा बी दोस्तों, प्रॉक्सिमा बी जो है वो प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो तारा है, है ना, हमारे सूर्य का सबसे करीब का तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी, उसके आसपास ये परिक्रमा लगा रहा है प्रॉक्सिमा बी, जो कि पृथ्वी जैसा एक ग्रह है, इसके विषय में खोज की गई है। अगला है दोस्तों, सीबी जॉर्ज को निम्नलिखित में से किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो कुवैत में नियुक्त किया गया सीबी जॉर्ज जी को दोस्तों। ये सीबी जॉर्ज जी जिनको कुवैत में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। कैबिनेट ने कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम क्या रख दिया? श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट रख दिया है दोस्तों। कोलकाता, कोलकाता बंदरगाह का नाम अब श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह हो गया है। ये भी बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। ओके, कल का जो मैप का क्वेश्चन था वो देख लीजिए दोस्तों। गढ़मंडला साम्राज्य का एक दुर्ग है, है ना, यहाँ पर पुराना दुर्ग था और ये शहर नर्मदा नदी से पूरा घिरा हुआ है। ओके, नर्मदा नदी से घिरा हुआ है, उसका नाम था मंडला। ओके, उसका नाम क्या था? मंडला था। तो ये कल का हमारा रिवीजन भी हो गया। तो तीनों सेगमेंट हमारे कंप्लीट होते हैं, दस नए करंट अफेयर्स, मध्य प्रदेश के मैप की एक नई लोकेशन और कल का ये वाला पूरा रिवीजन जो जो अभी मैंने फास्ट करवाया है क्विक रिवीजन, वो कल का एक रिवीजन है दोस्तों। कल पुनः छह बजे हम लोग नए दस करंट अफेयर्स के साथ में मिलेंगे। तो सभी लोग इस क्लास को जरूर ज्वाइन करें जो कि छह बजे होती है दोस्तों डेली, बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होते हैं। साथ ही साथ आज नौ से दस बजे के बीच में एमपी का एमसीक्यू ज्वाइन करना ना भूलें और अपनी रैंक उसमें सुनिश्चित करना ना भूलें, ताकि आप लोगों को अपनी वास्तविक जानकारी, वास्तविक तैयारी के विषय में इंफॉर्मेशन मिल सके। दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू। कल मिलते हैं छह बजे पुनः।